ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः।
Sri Chaitanya Charitamrita मध्य लीला चैप्टर 20 एंड प्रयास संख्या 112। चैतन्य Mahaprabhu Sanatana Goswami को शिक्षा देते हुए, विष्णु शक्ति परा भोग प्रोक्ता क्षेत्रज्ञा क्षेत्रज्ञाख्या तथा परा अविद्या कर्म संज्ञान्या तृतीय शक्ति रिश्यते। मूल रूप से कृष्ण की शक्ति आध्यात्मिक है और जीव शक्ति भी आध्यात्मिक है, किंतु एक शक्ति और भी है जिसे माया कहते हैं, जो सकाम कर्मों से बनी है। यही भगवान की तीसरी शक्ति है। तो हमने सुना था कि इस प्रकार से आध्यात्मिक शक्ति, भौतिक शक्ति या माया शक्ति और एक तटस्थ शक्ति, तो दोनों के बीच में है। वास्तव में जो तटस्थ शक्ति है ये आध्यात्मिक शक्ति का ही पार्ट है, लेकिन ये भौतिक शक्ति से प्रभावित हो जाती है, इसलिए इसको तटस्थ भी कहते हैं। तो भगवान तीनों शक्तियों के बारे में बता रहे हैं ताकि हम समझें कि हम एक्चुअली में किस शक्ति को बिलोंग करते हैं और हम किसके साथ रह रहे हैं। तो जैसे पॉलिटिकल पार्टीज में होता है, कौन सी पार्टी के हो भाई आप, हाँ, तो उसी पार्टी के साथ रहिए, दूसरी पार्टी के साथ क्या कर रहे हैं। हालांकि ये जो शक्ति है ये भी भगवान की शक्ति है, माया शक्ति, लेकिन इसका एक विशेष पर्पस है। इसका विशेष पर्पस है कि उन आत्माओं को जो भोगना चाहते थे उनको थोड़े दिन सब कुछ भुलाया जाए, क्योंकि वो भोगना चाहते हैं। और जब उनके हृदय से आए कि मैं भोगना नहीं चाहता हूँ, मैं भगवान के धाम में वापस जाना चाहता हूँ, तब वो हाँ, भगवान के शरण में जाता है, तो माया शक्ति अपना प्रभाव हटा लेती है। तो उस पर्पस से है। तो हमें इसके साथ रहने का संग करना हमारा कोई, हमें जब समझ में आ गया है कि हम, हम सौभाग्यवान हैं कि हमें समझ में आ गया है कि हम कौन सी शक्ति को बिलोंग करते हैं और हमें कहाँ पर जाना है, उसके बाद में इस शक्ति के साथ एसोसिएशन ज़्यादा अच्छा नहीं है, क्योंकि ये हमें भुला देती है हमारे रियल पर्पस को। हम पूरे दिन में भूलते हैं। हम अक्सर कहते हैं कि हम कई बार श्रवण कीर्तन करते हैं तो चेतना ठीक रहती है, थोड़ी देर बाद में चेतना फिर खराब हो जाती है, क्योंकि ये शक्ति का प्रभाव फिर से पड़ जाता है हमारे ऊपर। हुँ? उसका भी कारण है। आप कहेंगे जब मैं भगवान को प्राप्त करने का प्रयास कर रहा हूँ तो ये शक्ति क्यों काम कर रही है? क्योंकि हमारा प्रयास जो है शुद्ध प्रयास नहीं है। हुँ? हमारा प्रयास जो है अशुद्ध प्रयास है, मिश्रित प्रयास है। जैसे देवताओं को हम मिश्रित भक्त कहते हैं, हम भी मिश्रित भक्त हैं, क्योंकि हमारे अंदर भी इच्छाएं हैं। इस कारण से ये माया शक्ति टोटली अपना प्रभाव नहीं हटाती है, क्योंकि जब इच्छा है तो उसको पूरा करने के लिए संसार बनाया है। जब तक हम ये नहीं कहेंगे कि मेरी इच्छा आपकी इच्छा में है, तब तक माया शक्ति हमें प्रभावित करेगी।
शक्तया सर्वभावान्मचिन्तया ज्ञान गोचरा यतो अतो ब्रह्मणस्तास्तु सर्गाद्या भाव शक्तया भवन्ति तपताम श्रेष्ठा पावकस्य यथोष्णता। सारी सृजनात्मक शक्तियां परम अद्वय सत्य में विद्यमान रहती है। सामान्य व्यक्ति के लिए अचिंत्य होती हैं सृजनात्मक शक्तियां परम सत्य अद्वय में। वास्तव में हमने सुना कि भगवान ही क्रिएट करते हैं, है ना। रजोगुण में ब्रह्मा जी रजोगुण धारण करते हैं, ब्रह्मा जी क्रिएट करते हैं रजोगुण में, और विष्णु मेंटेन करते हैं, शिवा क्रिएट डिस्ट्रक्शन करते हैं, और ये सारे भगवान के अंश हैं, गुणात्मक अवतार, गुणावतार। तो इसलिए बता रहे सारी सृजनात्मक शक्तियां जो है परम अद्वैत सत्य में सत्य में विद्यमान है। हाँ, अल्टीमेटली कृष्णा ही क्रिएट कर रहे हैं, लेकिन दिख रहा है कि कोई और काम कर रहा है। सामान्य व्यक्ति के लिए अचिंत्य है, वो देख नहीं पा रहा है इस चीज़ को। जैसे कि एक हमें दिखता कौन है, हमें दिखते हैं मजदूर, मिस्त्री, उसके ऊपर का कॉन्ट्रैक्टर, कभी कभी आर्किटेक्ट, लेकिन प्रमोटर का तो पता ही नहीं चलता कि है कौन व्यक्ति, वो तो दिखता ही नहीं, कभी आता ही नहीं है। ये अचिंत्य शक्तियां सृजन, पालन तथा संहार की विधि में सहायक कार्य करती हैं। ये श्रेष्ठ, हे श्रेष्ठ तपस्वी, जिस तरह अग्नि में दो शक्तियां होती हैं, ऊष्मा और प्रकाश, उसी तरह ये अचिंत्य शक्तियां परम सत्य के स्वाभाविक गुण हैं। लेकिन अपेरेंटली लोगों को ये लगता है कि वो ब्रह्मा क्रिएटर, उनका पूजा की जाए, शिवा द डिस्ट्रक्टर और डिस्ट्रॉयर, उनकी पूजा की जाए। तो इस तरह से हमें समझना पड़ेगा अल्टीमेटली ये सारे ही उन्हीं भगवान की शक्तियां हैं। गया क्षेत्रज्ञ शक्ति सा वेष्टिता नृप सर्वगा संसार तापान अखिलान आप अवाप्नोत्यत्र संता संततान। हे राजा, क्षेत्रज्ञ शक्ति जो जीव है, यद्यपि उसे भौतिक जगत अथवा आध्यात्मिक जगत में रहने की सुविधा है, किंतु वह भौतिक जगत के अस्तित्व के तीनों तीन तापों को भोगता है। उसके पास ये ऑप्शन है कि वो कहीं भी जा सकता है, हुँ? लेकिन हम लोग फिर भी कई बार जैसे इस संसार में भी हम लोग ऐसी जगह में जाना चाहते हैं जहाँ ज़्यादा सुविधाएं हैं, जहाँ ज़्यादा ऑपुलेंस दिखती है, जहाँ ज़्यादा पॉम्प एंड शो है। लेकिन हमारे पास एक और जगह होती है, जैसे कि जहाँ पे अध्यात्म है, जहाँ सिंप्लिसिटी है, जहाँ पे कुछ जीवन के और कष्ट भी हैं। जैसे कि विदेशियों ने देखा कि भारत में ये अध्यात्म है, भारत भूमि ते हईल मनुष्य जन्म यार, जैसा चैतन्य महाप्रभु कहते हैं कि इस जगह में यही विशेषता है। क्या विशेषता है यहाँ पर? ये जो धर्म का पालन करने वाले लोग हैं, सो स्वभावता इसको करते हैं, आज भी हैं, और यहाँ पर बहुत सारे कष्ट भी हैं। तो दोनों जगह की ऑप्शन है, लेकिन व्यक्ति माया शक्ति से प्रभावित होकर ऑपुलेंस की तरफ भागता है, लक्ष्मी की तरफ भागता है, तो उसी तरह से जबकि वो लक्ष्मी वास्तव में वो ऑपुलेंस, वास्तविक ऑपुलेंस नहीं है। देखिए, किसी भी ऑपुलेंस का लाभ तब है जब हमारा हृदय प्रसन्न रह सके, है ना। हम वस्तुएं बटोरते किस लिए हैं? इतनी वस्तुएं हम इकट्ठे करते हैं ताकि हम प्रसन्न रह सकें। लेकिन आदमी वस्तुओं को ज़्यादा महत्व दे, देता है अपनी प्रसन्नता के बदले। हम्म? यदि किसी व्यक्ति के पास प्रसन्नता है, is anxiety free, stress free, और एक करोड़पति आदमी स्ट्रेस में दिन रात रहता है, तो ऑपुलेंस तो हम तो जाना ये समझेंगे कि वो गरीब व्यक्ति ऑपुलेंट है क्योंकि वो प्रसन्नचित है। तो ऐसी ऑपुलेंस का क्या फ़ायदा जो हमें आ, समस्या में डाल दे। तो इसलिए जीव के पास भी यही समस्या है। जीव के पास ये भौतिक जगत है, आध्यात्मिक जगत है, दोनों में रह सकता है वो, किंतु वह भौतिक जगत में रहता है, उसकी अट्रैक्शंस को देख के आ, क्या समस्या है हमारी कि हम कृष्ण बनना चाहते हैं। आध्यात्मिक जगत की नॉलेज होने के बाद भी हम क्यों नहीं जा पाते हैं? हाँ, हम लोगों को जैसे नॉलेज हो गई, क्योंकि अभी भी हमारे अंदर आंशिक रूप से ये इच्छा है कृष्ण बनने की, और इस भौतिक जगत में ये ऐसा लगता है कि ये इच्छा पूरी हो सकती है क्योंकि यहाँ हम इंडिपेंडेंस कर पाते हैं अपने ऊपर, है ना। हर चीज़ में हम, कई चीज़ों में हम इंडिपेंडेंट हो जाते हैं, अपने विचारों में, अपने डेली रूटीन के अंदर, अपनी इच्छाओं में, खाने पीने की इच्छाओं में हमें थोड़ा इंडिपेंडेंस की आवश्यकता है। लगता है हमें कि हर चीज़ को थोड़ी ऐसी करेंगे, इसलिए कई बार बहुत ज़्यादा नियम बना दिए जाएँ तो व्यक्ति चिड़चिड़ा सा जाता है। खासतौर में गृहस्थों में ये देखा जाता है। ब्रह्मचारी तो पहले ही सोच के आता है कि अब मेरी इंडिपेंडेंस समाप्त हो गई है, लेकिन गृहस्थों में लगता है कि उसको, क्योंकि उसने अपना अपना एक क्या किला, अपना अपना किला बनाया होता है सबने, उस किले के अंदर वो स्वतंत्रता से रहना चाहता है। तो इसीलिए यहाँ बता रहे हैं कि उसके भौतिक जगत और आध्यात्मिक जगत दोनों में रहने की सुविधा है, किंतु वह भौतिक अस्तित्व के तीन तापों को भोगता है, क्योंकि उसे अविद्या शक्ति प्रभावित करती रहती है जो उसकी वैधानिक स्थिति को आच्छादित कर देती है। हमारी वैधानिक स्थिति क्या थी? हमने सुना था कि जीव, जीवेर स्वरूप है NITYA KRISHNA DAS, ये हमारी वैधानिक स्थिति है, इसको छुपा देती है और हम कृष्ण बनने का प्रयास करते हैं इस भौतिक जगत में, इसलिए यहीं पर रहना चाहते हैं। वहाँ पे जाके हमें लगता है नहीं, वहाँ जाते ही सर्वेंट बन जाएंगे, हम्म? वहाँ जाके फंस जाएंगे। कई बार भक्त लोग हमारे बीच में आना नहीं चाहते हैं, उन्हें अच्छा तो लगता है लेकिन वो उन्हें लगता है यहाँ पर आ गए, इन, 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 इन लोगों के घर के आसपास आ गए तो हमेशा हाँ, दूरबीन कुछ नज़रें हमारे पर हमेशा टिकी रहेंगी, ये क्यों पहना है, ऐसे क्यों बोल रहा है, ऐसे क्यों कर रहा है। हम पीछे चर्चा कर रहे थे कुछ भक्तों से, तो बता रहे थे कि किस तरह से उनकी ट्रेनिंग हो रही थी आश्रम के अंदर, खासतौर पर ब्रह्मचारी आश्रम में ऐसी ट्रेनिंग अक्सर होती है। तो बता रहे थे जब हमारी ट्रेनिंग के दिन थे तो हम किसी भक्त से बात करते थे कुछ पूरे दिन में कुछ, तो कुछ आंखें हमें हमेशा, हमेशा ऑब्जर्व कर रही होती थी और शाम को हमें बताया जाता था तुम उस भक्त से जो कि तुमसे सीनियर था एकदम कैजुअली बात कर रहे थे, तुम हंसते हंसते बात कर रहे थे, फिर एग्जाम्पल बताया जाता था तो उसको लगता था। यहाँ तक कि हम सुन के हैरान हो गए कि वो कह रहे थे कि तुम एक इतने भक्तों के पास गए, सीनियर भक्तों के पास गए और तुमने हाथ मुंह पे ऐसे नहीं लगाया। उनका एक कल्चर था कि जब किसी सीनियर भक्त के पास जाके बात करें तो ऐसे करके बात करें, एक ही कल्चर बन, बनाया था।
ताकि हमारे एक तो थोड़ा रिस्पेक्ट और थूक वगैरह कुछ उनके मुंह में या उनके शरीर में ना जाए। तो ऐसी ऐसी चीज़ें ऑब्जर्व करके वो बताते थे शाम को या जब भी मौका मिले। हुँ? तो कई बार हम चीज़ों से घबरा जाते हैं, जबकि जो व्यक्ति आगे बढ़ना चाहता है ना, उसको ये चीज़ें बड़ी अच्छी लगती हैं, wonderful, I will change myself. लेकिन जो इसी जो श्लोक में बताया गया, जो स्वतंत्र रहना चाहता है, उसको ये चीज़ें घुटन सी लगने लगती है उसको, कि हमेशा मुझे कुछ आंखें देखती रहेंगी, यहाँ नहीं आएंगे हम, यहाँ से दूर रहना चाहते हैं, थोड़ा सा दूर रह के भक्ति करेंगे। ऐसा होता है सभी के अंदर ये इंडिपेंडेंस भाव है। आ, तो यहाँ उसे अविद्या शक्ति प्रभावित करती है और वैधानिक स्थिति को आच्छादित कर देती है कि हम तो हैं ही दास, दास मस्ट बी ऑब्जर्व्ड कि वो कैसे सर्विस कर रहा है, ताकि वो अपनी सर्विसेज को अच्छा कर सके। इसलिए उसको तो ऑब्जर्वेशन आवश्यक है। ऑफिस के अंदर कितनी ऑब्जर्वेशन होती है, आप दो तीन दिन ऑफिस में लेट पहुंच जाओ तो बॉस बुला लेता है, जरा आएंगे आप कैबिन में आएंगे, आप लेट हो रहे हैं, कोई कारण तो नहीं है, घर में सब ठीक है, उनका मतलब है जल्दी आइए, टाइम पे आइए। उसके बाद आपकी परफॉर्मेंस रिव्यू होते हैं महीने में, क्वार्टरली, हाफ ईयरली, उसमें बताया जाता है आपने ये प्रोजेक्ट को ठीक से नहीं किया, तो कस्टमर is not satisfied, आपकी डेट एक्सटेंड हो गई, आपने कई सारे रिस्क को मिटिगेट नहीं किया, इत्यादि इत्यादि। कितना ऑब्जर्वेशन है, हुँ? वो हम बंधन, वहाँ पर भी बंधन ही लगता है और यहाँ पर भी बंधन लगता है, क्योंकि हमारा नेचर है इंडिपेंडेंट रहने का। तरा तया तिरोहितत्व तत्वात् च शक्ति क्षेत्रज्ञ संगीता सर्वभूतेषु भूपाल तारतम्येन वर्तते। अविद्या के प्रभाव से, इग्नोरेंस, अविद्या, कौन सी अविद्या? अपने स्वरूप की अविद्या। सबसे बड़ी अविद्या क्या हो सकती है संसार में? किसी को एबीसीडी लिखना नहीं आता है संसार में, बड़ा खासतौर पे हिंदुस्तान पे साक्षरता के ऊपर बहुत जोर है, साक्षरता, तो कि इसको कैसे लिटरेसी रेट को बढ़ाया जाए। लेकिन वास्तव में साक्षरता इसको नहीं कहते हैं। साक्षरता कहते हैं हम अपने आप को नहीं जान पाए। सोच के देखिए जरा कि वी, हमें ये तक नहीं पता है कि हम कौन हैं, तो किसी भी और ज्ञान का क्या लाभ हुआ उसके बाद, जब मुझे यही नहीं मालूम चला कि मैं कौन हूँ। तो इसको अविद्या कहते हैं कि मैं कृष्ण का नित्यदास हूँ। अविद्या के प्रभाव से आच्छादित यह जीव विभिन्न भौतिक स्थिति में विविध रूपों में विद्यमान रहता है। अलग अलग शरीर धारण करता है, अलग अलग रोल प्ले करता है, कभी पिता का, कभी दादा का, कभी चाचा का, कभी किसी का बेटे का, कभी किसी और शरीर के अंदर जानवर का। हे राजा, इस तरह में कम या अधिक मात्रा में भौतिक शक्ति के प्रभाव से मुक्त होता रहता है। हम्म, भौतिक शक्ति उसको अलग अलग प्रभाव करती है।
अपरा इयम इता तु अन्याम प्रकृतिम विद्धि मे पराम जीवभूताम महाबाहो यया इदम धार्यते जगत। हे महाबाहु अर्जुन, इस अपरा शक्ति के अतिरिक्त मेरी एक पराशक्ति भी है जो जीवों से बनी है। Bhagavad Gita में श्लोक आया, जो कि निकृष्ट भौतिक शक्ति के स्रोतों का शोषण कर रहे हैं। हम्म, प्रकृति, हम्म, हम क्या बोलते हैं कि जीव संसार में क्यों दुखी है? हम्म, क्योंकि वो इस संसार को भोगना चाह रहा है। मनः षष्ठ इंद्रियाणि प्रकृति स्थानी कर्षति। अपने मन के साथ, अपनी इंद्रियों के साथ उस जबरदस्त तरीके से इसको भोगना चाह रहा है और यही उसके दुखों का कारण है। अदरवाइज जीव क्या है? हुँ? मेरा सनातन अंश है। मेरा सनातन अंश है तो प्रसन्न क्यों नहीं है? प्रसन्न इसलिए नहीं है क्योंकि वो बड़ी मेहनत कर रहा है कि how to enjoy, how to lord it over the material world, कैसे मैं अधिकार जमा पाऊँ, कैसे मैं अपना साम्राज्य बना पाऊँ, कैसे मैं और भोग इकट्ठा कर पाऊँ। इस चक्कर में वो दुखी होता जा रहा है। उसने अपने आप को यहाँ से रिलेटेड ही मान लिया है। वो भूल गया है कि यहाँ वो थोड़े दिन के लिए आया था, यहाँ से निकल जाना ही उचित है। हम्म, तो ये कारण बता रहे हैं कि मेरी ही शक्ति है, लेकिन भौतिक शक्ति जो कि निकृष्ट है, जीव से निकृष्ट मानी जाती है, आप जानते हैं जीव शक्ति आध्यात्मिक शक्ति का पार्ट है, हमने सुना, और ये शक्ति क्या है? निकृष्ट, लोअर है। लेकिन लोअर के साथ एसोसिएट करेंगे तो हम कैसे हो जाते हैं? जैसे कई बार हम ऐसे वैष्णवों के साथ एसोसिएट करते हैं जो निंदा करते हैं हमेशा, जिनकी साधना बहुत अच्छी नहीं है, हाँ, तो उनके साथ हमारा भी, हम भी धीरे धीरे लो हो जाते हैं। वैसे ये भौतिक शक्ति है, इसके साथ रह रह के हमारी चेतना भी वैसी जाती है। कृष्ण भूली से ही जीव अनादि बहिर्मुख, अतएव माया तारे देय संसार दुख। जीव अनंत काल से कृष्ण को भूलकर बाहरी रूप द्वारा आकृष्ट हो रहा है। जितने भी हमारे जीवन में दुख हैं वो कृष्ण से भूलने के कारण है। ध्यान रखिए, पारिवारिक दुख भी अगर है, पर्सनल आदमी, कितनी बीमारियां मैं देखता हूँ संसार में स्ट्रेस से, आप जानते हैं मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम्स जितनी भी हैं वो स्ट्रेस है, जिसकी वजह से कई सारी बीमारियां होती जा रही हैं। बहुत सारी बीमारियां होती हैं, आप सोच नहीं सकते। पूरे बॉडी का फंक्शन हिल चुका, हिल जाता है स्ट्रेस से। स्ट्रेस क्यों होता है? अगर आप ध्यान से देखेंगे, हम लोग एक लेक्चर लेते हैं कि स्ट्रेस मैनेजमेंट के ऊपर। स्ट्रेस का मुख्य कारण एक्सटर्नल एनवायरनमेंट कभी नहीं होता है, जैसा कि संसार में सोचा जाता है। हम्म? संसार में सोचा जाता है कि ट्रैफिक स्ट्रेस का एक कारण हो सकता है, जलवायु स्ट्रेस का कारण है, लोग स्ट्रेस का कारण है, ऑफिस का एनवायरनमेंट स्ट्रेस का कारण है। वास्तव में स्ट्रेस का कारण केवल एक ही होता है, वो हमारा मन।
मन से ही सारे स्ट्रेस क्रिएट होता है और उसी से सारी बीमारियाँ होती हैं। हम्म? ये मन में स्ट्रेस होता क्यों है? क्योंकि हम भगवान को भूले होते हैं। <clears throat> इसीलिए स्ट्रेस होता है। फिर हमें मान अपमान ज़बरदस्त तरीके से महसूस होने लगता है, क्योंकि अपनी वैधानिक स्थिति को भूल जाते हैं कि हम कृष्ण के नित्यदास हैं, परम आनंदित परम रस के खान कृष्ण के अंश हैं। लेकिन हमें जब ये विस्मृति हो जाती है तो स्ट्रेस होता है। अलग अलग तरीकों का स्ट्रेस होता है। फॉर एग्जाम्पल मृत्यु का स्ट्रेस क्यों है? क्योंकि हम भूल गए अपने आप को। हाँ, बुढ़ापे का स्ट्रेस उसी कारण से है, बीमारियों का स्ट्रेस भी उसी कारण से है। यदि हम समझें कि जब तक ये शरीर है तभी तक बीमारियां हैं, आध्यात्मिक शरीर में बीमारियां नहीं है। हाँ, उसके बाद मान सम्मान का स्ट्रेस कि मैं इनसे सीनियर था, फॉर एग्जाम्पल इन्हें मुझे सम्मान नहीं मिला, या मैं मैं सोचता था ये मेरी पत्नी है, मुझे प्रेम करेगी, मेरे लिए खाना बनाएगी, मुझे पूछेगी, लेकिन मुझे नहीं पूछ रही है, स्ट्रेस है। या ये मेरा पति है, ये कभी मुझे नहीं पूछता है, हाँ मैंने कम से कम मैं इतना इसके लिए करती हूँ, थोड़ा सा तो मुझे मिलना चाहिए था, ये एक स्ट्रेस है। अब सोचिए ऐसे जीवन में पारिवारिक में घर का बंटवारा हुआ, मुझे प्रॉपर्टी कम मिली, उसको ज़्यादा मिल गई, मैं इसकी ईंट से ईंट बजा दूंगा, स्ट्रेस है। बहुत सारे ऐसे स्ट्रेस, केवल एक ही कारण है कि हम कृष्ण को भूल जाते हैं। यहाँ बता रहे हैं जीव अनंत काल से कृष्ण को भूलकर बाहरी रूप द्वारा आकृष्ट हो रहा है, इन चीज़ों से आकृष्ट, इसीलिए दुखी है, इसीलिए सारी बीमारियां हैं। अतः माया उसे इस भौतिक शरीर संसार में कभी सभी प्रकार से दुख देती रहती है, फिर भी फिर भी हाँ वो सोचता है कि एक दिन मैं यहाँ कामयाब हो जाऊंगा इन दुखों को मिटाने में, क्योंकि बीच बीच में जरा जरा सी उसको सक्सेस मिल जाती है। उसके कारण उसे लगता है कि हम यहाँ पर सक्सेसफुल हो सकते हैं, थोड़ी सी प्लानिंग की आवश्यकता है, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो निकल जाएंगे यहाँ से। जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये भगवान की माया है, इसको हराना इज़ इम्पॉसिबल. ये बीच बीच में आपको थोड़ा सा प्रलोभन देती रहती है ताकि हमारे अंदर भी एक उत्साह बना रहे। <laughs> जब जीव कृष्ण के सनातक सनातन सेवक के रूप में अपनी वैधानिक स्थिति को भुला देता है तो तुरंत माया में फंस जाता है और दुखी हो जाता है। हुँ? हमारे दुख का कारण देखिए, जब हम कृष्ण से विरह में दुख दुखी होते हैं तो हमें स्ट्रेस नहीं होता है, वो अलग तरह का आनंद होता है, वो हमें भगवान के पास ले जाने में जल्दी मदद करता है। हुँ? जीव मूलतः कृष्ण का अंश है, अतः कृष्ण की पराशक्ति है, आध्यात्मिक शक्ति है, तो उसे सूक्ष्म मात्रा में अचिंत्य शक्ति प्राप्त है जो उसके शरीर के भीतर अचिंत्य रीति से कार्य करती है। वास्तव में हम हैं तो बहुत छोटे, लेकिन कृष्ण के अंश होने के कारण हमें बहुत दम है, तभी तो हमने इतनी चीजें बना दी हैं। देख देखिए आप, अभी साइंटिस्ट लोगों को हम इतना मानते हैं, अक्सर ये लाइन इतनी अच्छी लगती है हमें कि साइंटिस्ट को कितना माना जाता है, उन्होंने कितना कुछ नहीं डेवलप कर दिया। वास्तव में बिल्कुल अनइमेजिनेबल है जो जो चीज़ें आज की डेट में बना दी गई हैं।
लेकिन बनाई किसने है? उस ब्रेन ने। वो ब्रेन कहाँ से आता है? ये क्वेश्चन है। वो ब्रेन देने वाला कौन है जिसने वो ब्रेन लगाया? हाँ, तो यही क्वेश्चन है कि जीव के अंदर बहुत जबरदस्त शक्ति है, किंतु जीव अपनी स्थिति भूलकर भौतिक शक्ति में स्थित रहता है। जीव तटस्था शक्ति कहलाता है क्योंकि स्वभाव से वह आध्यात्मिक है, किंतु विस्मृति के कारण भौतिक शक्ति में स्थित रहता है। अतएव वह तो, वह या तो भौतिक शक्ति या आध्यात्मिक शक्ति में रहने में समर्थ है, इसलिए तटस्थ कहलाता है। इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है। हाँ, इस तटस्था स्थिति में रहते हुए भी कभी-कभी वह बाहरी शक्ति माया से आकृष्ट हो जाता है, तो भौतिक जीवन प्रारंभ करता है। जब वह भौतिक शक्ति में प्रवेश करता है तो उसे काल की तिहरी माप भूत वर्तमान भविष्य प्रभावित करती है। काल बीतता है ना, समय बीत रहा है, समय बीत रहा है, हम बूढ़े हो रहे हैं, हमारी मृत्यु के निकट जा रहे हैं, तो समय बीतता है यहाँ पर। भूत वर्तमान भविष्य केवल भौतिक जगत में होता है, आध्यात्मिक जगत में है ही नहीं, क्योंकि वहाँ जीव शाश्वत है ना। तो फिर भूत वर्तमान भविष्य क्या, वहाँ तो इटर्नली हमें है, और वह इस भौतिक जगत की सृष्टि के पूर्व से विद्यमान है। दुर्भाग्यवश वह इस संबंध को भूल गया है। इसलिए हम सबका ये एंडीवर होना चाहिए। हम भक्ति तो कर रहे हैं, पर हमारा एंडीवर होना चाहिए कि कैसे हम इस चेतना में हमेशा जागृत रहें कि हम क्या हैं, और हम बार बार इधर को ना गिरें। यही हमारे दुखों का कारण है। हम लोग उन दुखों का कारण कई तरहों से सोच रहे हैं सॉल्व करने का, पैसा कमा के, अच्छा खरीद के, अच्छा पहन के, नहीं हो पाएगा इससे। यहाँ ये लिखा है जीव की विस्मृति को अनादि कहा गया है, क्योंकि पता नहीं कब से जीव इस संसार में गिरा पड़ा है। मनुष्य को समझना चाहिए कि कृष्ण स्पर्धा करके भोग करने की अपनी इच्छा के कारण ही वो यहाँ पे फंसा है। जैसे हमने बताया, हम जब अपनी वैधानिक स्थिति को भूल जाते हैं कि हम भगवान के दास हैं, तो इस संसार में हम अपने अपने किले बनाते हैं और उन किलों के अंदर हम राज्य करना चाहते हैं, राजा बनना चाहते हैं, और उसी वहीं पर हम फंस जाते हैं। फिर हमें बहुत सारे स्ट्रेस होते हैं, जैसा अभी हमने डिस्कस किया। तो हमारा जब हम जब तक हम अपनी स्थिति को याद रखेंगे और सर्वेंट के भांति, भगवान के दास के भांति टेम्परेरीली यहाँ पर काम करेंगे, हमारा ध्येय होगा भगवान के पास में जाना, तब हमारे जीवन के स्ट्रेस स्ट्रेस नहीं लगेंगे। वास्तव में कितना भी दुख हमारे जीवन में आ जाए, हम उसको बड़े आसानी से झेल लेंगे। कभू स्वर्ग उठाए कभू नरक के डुबाए, दंड या जन राजा ये ना नदी ते चुबाए। भौतिक अवस्था में जीव कभी उच्चतर ग्रह मंडलों में तथा भौतिक स्मृति तक ऊपर उठा दिया जाता है और कभी नरक में डुबो दिया जाता है। हाँ, ऐसा स्थिति आएगी, कभी हम देवता के शरीर में चले जाएंगे और कभी हम जानवर के शरीर में चले जाएंगे। हम्म, तो यहाँ पर निरंतर ऐसे ही रहेगा। इसी को कहते हैं डुअलिटी। यहाँ पर सुख के साथ में दुख आना मैंडेटरी है, मैंडेटरी दिखता नहीं है। जैसे कि हम सिक्के को उछालते हैं तो हमें हेड दिखता है ना, लेकिन टेल भी जो है वहीं पर है। अभी थोड़ी अभी इस वक्त हेड्स ऊपर है, थोड़ी देर में टेल ऊपर होगा, दोनों ही उसके ही पहलू हैं। उसी तरह से हमें जीवन में, भौतिक जीवन में यदि सुख मिल रहा है तो ज़्यादा दिन तक नहीं रहेगा। इस बात को आप सब समझ लीजिए। जो भी सब घर गृहस्थी या सब चल रहा है वो हमेशा <laughs> ये बात सुन के कड़वी लगती है, लेकिन सच्चाई है कि वो हमेशा सुखी नहीं रहेगा, अचानक से कुछ जीवन में हो जाएगा। इसलिए समझने की आवश्यकता है कि कभी हम एकदम ऊपर उठा दिए जाएंगे, कभी हम नीचे गिरेंगे। उसकी अवस्था ठीक उस अपराधी जैसी है जिसको पानी में बार बार डुबोया जाता है और पानी से निकाल दिया जाता है। पानी में उसका सर नीचे डुबो दिया जाता है उसको दंडित करने के लिए, और वो छटपटाता है, सांस नहीं ले पाता है। छटपटाते छटपटाते जब ऐसा लगता है कि अब मर ही जाएगा तो उसका सर बाहर निकाल दिया जाता है। थोड़ी देर के लिए उसको सांस मिलती है तो उसको लगता है क्या जीवन है, ये है जीवन। सांस लेना भी बहुत अच्छा लगता है। जैसे कोरोना के समय पर लोगों को ऑक्सीजन इतनी बढ़िया लगने लगी थी अचानक से, हम्म? तो ये थोड़ा सा हमें सुख मिलता है, सुख तो नहीं है वो है दुख का चला जाना थोड़े समय के लिए, वो हमें सुख लगता है, उसकी स्थिति को बता रहे हैं। और उसी में हम सोचते हैं कि आनंद आ गया। बृहद बृहदारण्य उपनिषद में कहा गया कि जीव सदा भौतिक जगत के कलमश से मुक्त रहता है, मुक्त होता है। अदर मतलब जीव जो है ओरिजिनल, ओरिजिनल देखा जाए तो वो प्योर है। जो व्यक्ति भौतिक जगत द्वारा दूषित नहीं होता, कृष्ण को अपने स्वामी के रूप में नहीं भूलता, वह नित्य मुक्त कहलाता है। दूसरे शब्दों में जो भौतिक कलमश से सदा मुक्त है वह नित्य मुक्त कहलाता है। नित्य मुक्त जीव सनातन काल से कृष्ण का भक्त रहा और उसका एकमात्र प्रयास कृष्ण की सेवा करना है। इस तरह वह कृष्ण का नित्य दासता को कभी भूलता नहीं है। जो भी जीव कृष्ण से अपने नित्य संबंध को भूल जाता है वह भौतिकता में फंस जाता है और फिर दुखी होता है। भगवान की दिव्य प्रेमा भक्ति से विहीन होकर वह सकाम कर्मों के फलों के अधीन हो जाता है। जब वह संसारिक पुण्य कार्यों के कारण स्वर्ग लोक जाता है तो अपने आप को उचित स्थान पर पाता है, किंतु फिर उसे दंडित किया जाता है। फिर उसे लगता है नहीं मैं ठीक जगह पर नहीं हूँ। ऐसा होता है कि नहीं? हमें जब जीवन में दंड मिलता है तो हमें विद्रोह की भावना आती है, क्यों हो रहा है मेरे साथ ही, ये गलत हो रहा है, ये आदमी मेरे से ऐसा क्यों बोल रहा है, ये लेडी मेरे से ऐसे क्यों बोल रही है, ये दुश्मन मेरे, ये मेरे साथ क्यों ऐसा कर रहे हैं, मैंने तो ऐसा कुछ नहीं किया। हुँ? तो जब सब कुछ अच्छा हो रहा होता है तो उसको लगता है क्या संसार है, आनंद आ गया, बस ऐसा ही चलता रहे, ऐसा ही चलता रहे, हम्म, सब कुछ बढ़िया इसी प्रकार चलता रहे। And they lived happily thereafter. हम पिक्चरों में देखते हैं, पिक्चरों का एंड होता है, बीच में विलेन आता है, विलेन की घूंसा मुक्का, विलेन जेल में चला गया और अंत में लिखा आता है and they lived happily thereafter. This is, ये झूठ है, ऐसा कभी नहीं हो सकता है कि जीवन एकदम स्मूथ चलता रहे। हुँ? कभी हम ऊपर होंगे, कभी नीचे होंगे। जब हमें नीचे होंगे तो हमें लगेगा नहीं नहीं ये गलत है, ये वो है, और अपने आप को और ज़्यादा दुखी करेंगे। लेकिन भक्त क्या समझता है, ये प्रकृति है कि मुझे मार रही है, ये याद दिलाने के लिए कि मैं इस जगत को बिलोंग नहीं करता हूँ। I am Krishna servant, मैं इस जगत का सर्वेंट बन गया इसलिए मेरी पिटाई हो रही है। वो समझ जाता है इस बात। तो भक्त इस प्रकार से दुखों को झेल लेता है, लेकिन अभक्त जो है स्थिति को झेल नहीं पाता है। हाँ, कि मैं कैसे सर्वेंट बन गया, यहाँ पर मैं तो मालिक था, इस कारण से वो और ज़्यादा स्ट्रेस में आ जाता है। भयम द्वितीया अभिनिवेशता स्यात् ईशात अपेतस्य विप्रयय्य स्मृति तत मायया अता बुधा आवजेत तथा तम तम भक्तया एकया ईशम गुरु देवता आत्मा। जब जीव कृष्ण से भिन्न ऐसी भौतिक शक्ति द्वारा आकृष्ट होता है तब वह भय द्वारा ग्रस्त हो जाता है। हम्म, अब उसको भय होता है, जैसा अभी हमने डिस्कस किया स्ट्रेस, हम्म, अलग अलग प्रकार के स्ट्रेस, स्ट्रेस एंड भय ये रिलेटेड ही हैं। हम्म, भय का ही तो स्ट्रेस है सारा। अगर ऐसा नहीं हुआ तो ये हो गया, तो ये नहीं हुआ तो ये चला गया, तो यही स्ट्रेस है सारा वास्तव में। हम्म, अगर मैं अपमानित हो गया तो, तो जब हम अपने नेचर को भूल जाते हैं और इस जगह में अपनी पहचान बना लेते हैं, अपनी एक रुतबा, एक पोजीशन बना लेते हैं, तो उस रुतबे को जाने का, पोजीशन को जाने का, धन को जाने का, परिवार को जाने का भय हमें सताता है और भय में वो हमेशा चिंता मुक्त, चिंता युक्त हो जाता है। भौतिक शक्ति द्वारा पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान से अलग होने के कारण जीवन के प्रति हमारी दृष्टि बदल जाती है। हम्म? दूसरे शब्दों में कृष्ण का नित्य दास होने के बदले कृष्ण का प्रतियोगी बन जाता है, कॉम्पिटिटर। ये Srimad Bhagavatam से लिया गया है श्लोक, सुनिए कितना इंपॉर्टेंट है। भागवतम बता रही है कि जीव कृष्ण का प्रतियोगी बन जाता है। हम्म? इस भूल को निरस्त करने के लिए वास्तव में विद्वान तथा उन्नत व्यक्ति पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान की पूजा अपने गुरु, आराध्य देवता तथा जीवन के स्रोत के रूप में करता है और इस तरह वह अनन्य भक्ति की विधि से भगवान की पूजा करता है। तो इस, इस, इस नेचर को हटाने के लिए <clears throat> देखिए, हम लोग सवेरे सो सकते हैं, बड़े अच्छी नींद ले सकते हैं, है कि नहीं? सवेरे की नींद हमें, हमारे को भी उतनी अच्छी लगती है। अभी काफ़ी सारे लोगों को मुझे लग रहा है 99% लोगों को इतना बुढ़ापा नहीं आया कि नींद आती नहीं है जी, क्या करें, इसलिए जग के माला ही कर लें। सब लोगों को नींद आती है मॉर्निंग की, बड़ा अच्छा लगता है सोना, लेकिन फिर भी उठते हैं। क्यों? क्योंकि हम सर्वेंट हैं। सर्वेंट कैसे सो सकता है? वो उठता है और सवेरे उठ के नहा धो के तिलक लगा के भगवान की वर्शिप करता है, भगवान के गीत गाता है। इसी बात से पता चलता है कि लाइफ में the number one priority is not me और mine, number one priority is Krishna. सवेरे उठते ही पहला कार्य कृष्ण की आराधना, कृष्ण का स्मरण, कृष्ण का चिंतन, उनके नामों का गायन, उनका श्रवण, जो लोग इस बात के लिए जागरूक हैं कि वो सर्वेंट हैं, उनका देखते हैं हम छः सात आठ बजे तक माला भी ख़त्म हो जाती है, श्रवण भी ख़त्म हो जाता है, हाँ <clears throat> आरती इत्यादि भी ख़त्म हो जाती है। उसके मेजोरिटी ऑफ द, यानी कि दिन की पूरी, हम पूरे मॉर्निंग को भगवान को अर्पित ही कर देते हैं। यही तो हुआ सर्वेंट, हाँ, जो पहले सर्व करता है, लेकिन जो पहले भोगता है, पहले आनंद लेता है, फिर धीरे धीरे अपने शरीर को चालू करता है, फिर बीच में समय मिलता है तो अगरबत्ती घुमा देता है, वास्तव में सर्वेंट नहीं है। हम्म? वो अगरबत्ती भी इसलिए घुमा रहा है ताकि मेरे घर की बत्ती जलती रहे, हम्म? इसलिए अगरबत्ती जला दो, ये कारण है। यहाँ बोल रहे हैं कि वो कृष्ण का प्रतियोगी है। कृष्ण भी संसार में जब आते हैं तो वो सवेरे जल्दी उठते हैं, ऐसा हम सुनते हैं भागवतम में ही, और ध्यान लगाते हैं हम जैसे जीवात्माओं को दिखाने के लिए कि देखो दिस इज द वे, और चैतन्य महाप्रभु ने हमें करके दिखाया। तो हम कृष्ण के प्रतियोगी बन जाते हैं, दास की भावना को भूल जाते हैं, भोगना चाहते हैं। इस भूल को निरस्त करने के लिए वास्तव में विद्वान तथा उन्नत व्यक्ति पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान की पूजा करते हैं। तो इसको क्या करें, अब हमारे दिमाग में घुस गया है तो हम धीरे धीरे ऐसे नियम बनाते हैं अपने डे में, अपना डे का शेड्यूल ऐसे बनाते हैं। हुँ? कई बार ये बोलते हैं कि इतना भी करने की क्यों आवश्यकता है, इतना भी क्यों करना है, क्या करना है। देखिए हमारे अंडर में कोई व्यक्ति होता है ना, अगर अंडर में मतलब हमारे यहाँ जॉब करता है, समाओ घर में जॉब करता है या ऑफिस में जॉब करता है या मेरे अंडर है, हम उसके एक एक पल को ऑब्जर्व करते हैं, कहाँ था, मैंने बुलाया तो आया क्यों नहीं, ये क्यों नहीं किया। वहाँ पर तो हम कंट्रोल दिखाना चाहते हैं, लेकिन हम हमारे ऊपर अगर इस तरह से कोई कंट्रोल करे तो हमें अच्छा नहीं लगता है। हुँ? तो हमें अपने ऊपर इस प्रकार का नियम डाल देने चाहिए जो कि हमारी गुरु परंपरा से हमें मिले हैं कि ऐसे ही खाना है, ऐसे रहना है। हाँ, नियम स्वेच्छा से तो कर रहे हैं, कोई हमें ऑब्जर्व नहीं भी करे, यदि हम उन नियमों से बंध जाएं, उठने के, जप करने के, बात बातचीत करने के तरीके के, पहनावे के, इसका मतलब अब मैं टोटली बंधने को तैयार हो गया हूँ। आई एम बीइंग ऑब्जर्व और मैं अग्री करता हूँ कि हाँ मुझे ऑब्जर्व किया जाए और मैं ऐसा रहूँगा, क्योंकि तो इस तरह से हम, यानी कि यहाँ बताया गया कि वो भक्ति की विधियों से अपने आप को दास बनाने का प्रयास करता है। ये आपकी और हमारी सबकी स्थिति है। हम सब मालिक बनना चाहते थे और चाहते हैं, मेरी भी सही स्थिति है। लेकिन जब भक्ति के प्रोसेस करते हैं, भगवान को दंडवत करते हैं, उनको आरतियाँ करते हैं, भगवान को ही दंडवत नहीं करते, फिर हमें बताया जाता है भक्तों को दंडवत करो। अच्छा, ऐसे भक्तों भी करो जो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं सोचते हैं, तुम्हारे लिए बुरा सोच रहे हैं, उनके भी सर्वेंट बनो। इस प्रकार से भक्ति के नियमों से हम अपने आप को दास बनाने का प्रयास करते हैं या दास की चेतना को जगाने का प्रयास करते हैं, ये यहाँ बताया जा रहा है। इसलिए भक्ति की विधियां बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। ये जो रूल्स एंड रेगुलेशन है, रूल्स एंड रेगुलेशन किसके लिए होते हैं? नौकर के लिए तो होते हैं, मालिक के लिए कहाँ होते हैं? तो जो नौ जो रूल्स एंड रेगुलेशन को नहीं मानना चाहता है वो मालिक बनना चाहता है। यही बता रहे हैं कि हम कृष्ण के प्रतियोगी बनना चाहते हैं, कॉम्पिटिटर, ऐसा भागवत में बताया गया।
यह नौ योगेंद्रों में से एक कवि ऋषि द्वारा दिया गया उपदेश है। नव योगेंद्रों ने यह उपदेश दिया। जब द्वारका में कृष्ण के पिता वासुदेव ने देवर्षि नारद से भक्ति के विषय में पूछा, वासुदेव ने, तो यह बताया <clears throat> गया कि विदेह के राजा निमि को नौ योगेंद्रों ने पहले उपदेश दिया। जब नारद मुनि ने भागवत धर्म अर्थात भक्तिमय सेवा पर प्रवचन दिया, तब उन्होंने बताया कि किस तरह बद्ध जीव भगवान की दिव्य सेवा में संलग्न रहकर मुक्त हो सकता है। हम्म। भगवान समस्त बद्ध आत्माओं के परमात्मा हैं, गुरु हैं, पूज्य देव हैं। कृष्ण समस्त जीवों के न केवल परम पूज्य देव हैं, अपितु वे गुरु और चैत्य गुरु परमात्मा भी हैं, जो जीव को उपदेश देते हैं कि तुम्हें ये ये मत करो, ये करो, मैं तुम्हारे पास एक भक्त भेज रहा हूँ, इससे दोस्ती बनाओ, मैंने तुम्हें भक्तों के बीच में रखा, हाँ कृपा करी, अब इसका फायदा उठाओ। दुर्भाग्यवश जीव परम भगवान के उपदेशों की उपेक्षा करता है और इस तरह में अपने आप को भौतिक शक्ति मान बैठता है, हुँ? जिसके फलस्वरूप अपने आप को शरीर मानने लगता है, शरीर से संबंधित सामग्री को अपनी संपत्ति मानने लगता है और उसके कारण उसके अंदर भय उत्पन्न होता है, कहीं छिन ना जाए, कहीं चला ना जाए, मेरा बेटा ना चला जाए, मेरा पति मुझे ना छोड़ दे, मेरी पत्नी मेरे कंट्रोल से बाहर ना हो जाए, वगैरह वगैरह। वस्तुतः सकाम कर्म के समस्त फल आत्मा से आते हैं, किंतु जीव अपनी वास्तविक कर्तव्य को भुला भुला देने के कारण ऐसे भय आसक्ति के अनेक भौतिक परिणामों से चिंतित रहता है। इसलिए बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं, जैसा हमने डिस्कस किया। भगवान की सेवा में दोबारा लग जाना वही इसका एकमात्र उपाय है, जिसे भौतिक प्रकृति के अवांछित उत्पीड़न से बचा जा सके। नथिंग will happen. देखिए ध्यान रखिए, हम लोग बहुत सारी काउंसलिंग करते हैं, अक्सर घरेलू मसलों को सुलझाते हैं, लेकिन उन मसलों के जड़ कुछ और है, जो जड़ आज बताई जा रही है। वास्तव में हमारे जीवन में कितना भी कष्ट क्यों ना आ जाए, पत्नी कैसी भी बुरी क्यों ना आ जाए, पति कैसा भी बुरा क्यों ना आ जाए, वो हमारे ही कर्मों का फल है, हम जानते हैं, लेकिन पता नहीं क्यों हमें विद्रोह की फीलिंग आती है, नहीं नहीं ये तो गलत है। यदि हम मान लें कि हम कृष्ण के दास हैं और दास को ऐसी एनी कंडीशन में सेवा करनी, कोई दास ऐसा कहे कि नहीं जी अब गर्मी है मैं खाना नहीं बनाऊंगा, आपने कुक को रखा, बोले नहीं जी मौसम खराब है खाना नहीं बनाऊंगा, तो आपको कहाँ अच्छा लगेगा कुक, आप निकाल ही देंगे उसको। इसलिए एनी किसी भी कंडीशन में उसका काम है कुकिंग करना। उसी तरह से किसी भी कंडीशन में हमारे साथ अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है, डज not matter, हमें अपनी सेवा को जारी रखना, तभी तो माना जाएगा कि हम भगवान के दास हैं। लेकिन हम लोग कंडीशनड सोल हैं, इसलिए कंडीशंस से प्रभावित हो जाते हैं और अपनी सेवाएं बंद कर देते हैं। इसलिए यहाँ पे बताया जा रहा है। तो हमने कहा जितने भी घरेलू झगड़े मसले सब क्यों हैं, इस बात को भूल जाने से कि हम कृष्ण के नित्य दास हैं। इसलिए हम दूसरे व्यक्ति को दंड देना चाहते हैं, तुमने ऐसे कैसे बोल दिया, तुमने ऐसे सोच कैसे लिया। हमारी सारी जिज्ञासाएं भी इसी के अराउंड, कितनी अजीब सी बात है। मतलब मैं इतने सालों से देख रहा हूँ, हार्डली कोई व्यक्ति ऐसा होता है जो ये डिस्कस करने आता है कि मैं अपने आप को कृष्ण का दास कैसे बनाऊं। 99% ऑफ द टाइम लोग जब आते हैं मिलने के लिए तो केवल यही बात लेके आते हैं कि इसने ऐसा कह दिया, इसने ऐसा कर दिया, इसने ऐसा क्यों कर दिया, ये समझता क्यों नहीं है, ये समझते क्यों नहीं है, ये और ये समझती क्यों नहीं है। अब जरा सोचिए इस, इस शास्त्र में क्या बताया जा रहा है। हम्म? ठीक है, आ सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम भी मदद करना चाहते हैं ताकि आपकी चेतना भक्ति में लगे। और हम मदद क्यों करते हैं, अब हम इन मसलों को क्यों सुलझाते हैं? हम इन मसलों को इसलिए सुलझाते हैं ताकि किसी तरह इसको भूल के भक्ति में लगेगा, और जब भक्ति में लगेगा तभी ये मसले सॉल्व होंगे, ताकि भक्ति करता रहे। जो व्यक्ति भक्ति नहीं कर रहा उसके मसले सुलझाने का हमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव हमें भक्ति कराना है और करना है, क्योंकि वही सारे मसले सॉल्व करेगा। इसलिए जीवन में जितने भी कलेश हैं, डिप्रेशन है, भय है, दुख है, वो इसलिए है क्योंकि हम भक्ति के प्रोसेस में कहीं कुछ गड़बड़ कर रहे हैं। ध्यान रखिए, कभी भी परफेक्ट वाइफ नहीं मिलेगी, कभी परफेक्ट पति नहीं मिलेगा, कभी परफेक्ट पिता और बेटा नहीं मिलेगा। इसलिए क्यों इन बातों के लिए हम चिंता कर रहे हैं इतनी? हमें सोचना पड़ेगा हम परफेक्ट डिसाइपल एंड सर्वेंट कैसे बन पाए। यदि हम परफेक्ट डिसाइपल सर्वेंट बन जाएंगे फिर कोई दुख हमारे जीवन में आएगा ही नहीं, हमें महसूस ही नहीं होगा वो दुख। हम्म? तो ये है साधु शास्त्र कृपा यदि कृष्णोर मुख हय से ही जीवन निस्तरे माया ताहारे छाड़या। यदि कोई बद्ध जीव किसी ऐसे साधु पुरुष की कृपा से कृष्ण भावनामृत हो जाता है जो उसे शास्त्रों का उपदेश देता रहता है और कृष्ण भावनामृत होने में सहायता करता है, तो वह बद्ध जीव माया के पास से मुक्त हो जाता है, क्योंकि माया ही उसे छोड़ देती है। लेकिन माया टेस्टिंग करती है, ज़बरदस्त टेस्टिंग करती है। हम्म? बीच बीच में टेस्टिंग होती रहती है। क्या अभी भी सर्वेंट का भाव है? कुछ पिंच मारती है। पिंच मारते ही यदि मैं कहता हूँ, हम कहते हैं हम्म, देख लूंगा, छोड़ूंगा नहीं, तो माया समझ जाती ये तो गया, अब इसकी इच्छा पूरी करी जाए। फिर माया उसको आच्छादित कर देती है। लेकिन माया देखती है बार बार, नहीं नहीं, किसी भी अवस्था में कह रहा है I am दास, दासोस्मि, तो माया उसको छोड़ देती है। बद्धजीव है जो कृष्ण को अपने सनातन स्वामी के रूप में भुला चुका है। हम्म? कौन है बद्धजीव? जो भूल चुका है कि कृष्ण उसके स्वामी है। बद्धजीव यह सोचकर कि वह भौतिक जगत का उपभोग कर रहा है, इस भौतिक जगत के तीनों कष्टों को सहन करता रहता है। उसको लगता है कि वो उपभोग कर रहा है, लेकिन जैसे कि हमें लगता है कि हम शराब पी के मजे कर रहे हैं, लेकिन वास्तव में हम अपना नाश कर रहे होते हैं। इसी तरह हम <clears throat> भौतिक जगत को हमें लगता है कि हम भोग रहे हैं, हाउ सक्सेसफुल I am, मेरे पास एक गाड़ी है, एक बंगला है, एक ये है, एक वो है। वास्तव में हम अपना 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 नुकसान कर रहे हैं, यहाँ बता रहे हैं। साधुगण जो है, भगवान के वैष्णव भक्त, वैदिक साहित्य के आधार पर कृष्ण भावना का प्रचार करते हैं। उन्हीं की कृपा से बद्ध जीव कृष्ण भावना जागृत करता है। एक बार कृष्ण भावना में होने के बाद वह भौतिक जीवन शैली बिताने के लिए उत्सुक नहीं रह जाता।
इसके बदले वह भगवान की दिव्य प्रेममयी सेवा में लगता है। एक बार ये जागृत हो जाए, लेकिन यदि हमारे अंदर अभी भी भौतिक जीवन शैली बिताने का इच्छा है, हम्म, जाएंगे लॉन्ग ड्राइव जाएंगे, कुछ आनंद करेंगे, खाएंगे पिएंगे, और क्या, यही है जीवन। तो भौतिक जीवन शैली, भोग की शैली के लिए यदि हमारे अंदर उत्सुकता है तो इसका मतलब अभी हमारी कृष्ण भावनामृत जागृत नहीं हुई है। इसके बदले में भगवान की दिव्य प्रेममयी सेवा में लग जाता है। जब जीव भगवान की भक्तिमयी सेवा में लगता है तब धीरे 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 उसके अंदर ये विरक्ति आती रहती है। मनुष्य भक्ति में अग्रसर हो रहा है या नहीं, ये जानने की यही परीक्षा है कि उसके अंदर ये वैराग्य पैदा हो रहा है कि नहीं। हम्म, भोगने से, भौतिक जीवन शैली से वैराग्य और कृष्ण से अटैचमेंट, आसक्ति, यही परीक्षा है। मनुष्य को भौतिक भोग से अनासक्त हो जाना चाहिए। प्रभुपाद कह रहे हैं ऐसी अनासक्ति का अर्थ यह है कि माया ने बद्ध जीव की मायावी भोग से मुक्ति दे दी है। हम्म? जब मनुष्य कृष्ण भावना में उन्नत होता है तो अपने आप को कृष्ण का दास समझता है, स्वामी उसके बराबर नहीं समझता है, इसलिए अपने आप को भोगने में नहीं लगाता है। जब वह भी अपने आप को भौतिक ऐश्वर्य का भोक्ता मानने लगता है तब वो फंस जाता है। ये I have so much, why can't I enjoy. किंतु देहात्म बुद्धि से छूटने पर वह भक्ति में सेवा में लग जाता है। जो माया के पास से स्वतंत्र होने की वास्तविक स्थिति है, इसकी व्याख्या अगले श्लोक में की जाएगी। तो मुख्यतः यहाँ पर बड़ा जोर दिया जा रहा है बहुत जबरदस्त तरीके से कि जीव का स्वरूप है ये और हम उसको भूल जाते हैं, उसके कारण ही हम सारे दुख में हैं। जबकि हमें लगता है कि यहाँ तो फंस जाएंगे, जितना दूर रहेंगे जीवन जी पाएंगे, एंजॉय कर पाएंगे, उस चक्कर में सारा जीवन बर्बाद कर रहे हैं। तो बहुत महत्वपूर्ण शिक्षा दे रहे हैं चैतन्य महाप्रभु, स्वयं भगवान है। जीव को बताना चाह रहे हैं कि हे जीव, यदि आप सर्वेंट की भांति रहोगे तो हमेशा प्रसन्न रहोगे, फ्री रहोगे, नहीं तो हमेशा टेंशन में रहोगे। हम्म? तो यहीं समाप्त करते हैं। हरे कृष्ण। श्रील प्रभुपाद की जय, श्री कृष्णदास कविराज की जय, Sri Chaitanya Charitamrita की जय।